आज हम आपको बताएंगे कि किडनी कहाँ होती है और आप किडनी को कैसे हेल्दी रख सकते हैं। किडनी हमारी बॉडी में एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है और इसका सही से काम करना बहुत ज़रूरी है। ये हमारी बॉडी में रीढ़ की हड्डी के दोनों तरफ पेट के पीछे के पार्ट में मौजूद होती है। ये हमारे ब्लड को फिल्टर करते हुए सारे वेस्ट मटेरियल्स को यूरिन के जरिए बाहर निकाल देती है। इसलिए किडनी का हेल्दी रहना बहुत ज़रूरी है, जिससे बॉडी में बैलेंस बना रहे। आज के वीडियो में आपको कुछ ऐसी टिप्स के बारे में बताएंगे जिससे आप अपनी किडनी को हेल्दी रख सकते हैं। तो आइए जानते हैं अब कुछ बातें जिनको आप ध्यान में रखकर अपनी किडनी और हेल्थ दोनों को ही हेल्दी रख सकते हैं। तो फर्स्ट है, आपको अपने लाइफस्टाइल को चेंज करना होगा, साथ ही अपनी डाइट का भी ध्यान रखना होगा। आप डेली रूटीन में योगा या एक्सरसाइज को शामिल कर सकते हैं और हेल्दी फूड को अपनी डाइट में फॉलो करें। सेकंड है, अगर आप फील्ड वर्क में हैं तो पानी का सेवन ज्यादा से ज्यादा करें और अगर आप सिटिंग जॉब में हैं तो आपके लिए दो से तीन लीटर पानी का सेवन करना इनफ है। पानी की कमी से आपको किडनी के साथ साथ कई और बीमारियां होने के चांसेस बढ़ सकते हैं। थर्ड है, आप कोशिश करें कि junk food, processed food, can वाले फूड को कम से कम खाएं। जो लोग जिम जाते हैं उनके लिए ये एडवाइस है कि वो नेचुरली प्रोटीन का सेवन करें, ना कि प्रोटीन सप्लीमेंट का सेवन करें। फोर्थ है, अगर किसी की फैमिली में कभी भी किसी को किडनी की कोई भी प्रॉब्लम रही है तो हर फैमिली मेंबर को एनुअली अपनी किडनी की जांच करवानी चाहिए। टेस्ट में फर्स्ट है नॉर्मल यूरिन टेस्ट और सेकंड है ब्लड टेस्ट, जिससे आपको यूरिया लेवल और क्रिएटिनाइन लेवल के बारे में पता चल जाएगा। फिफ्थ है ओबेसिटी। सभी जानते हैं कि मोटापा एक नहीं कई बीमारियों का रीजन बनता है, इसलिए अपने मोटापे पर कंट्रोल कीजिए। ओबेसिटी की वजह से आपको डायबिटीज और ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम को भी फेस करना पड़ सकता है, जिस वजह से आपको किडनी प्रॉब्लम होने का रिस्क भी बढ़ जाता है। सिक्स्थ है, अगर आपको कभी ब्लड प्रेशर, डायबिटीज और स्टोन प्रॉब्लम रही हो तो आपको रेगुलरली अपनी किडनी की जांच करवानी चाहिए। तो ये थी कुछ खास बातें जिनको ध्यान में रखकर किडनी को डैमेज होने से बचा सकते हैं। और अब जानते हैं कुछ ऐसी चीजों के बारे में जिनको आप अपनी डाइट में शामिल करके अपनी किडनी को हेल्दी रख सकते हैं। तो फर्स्ट है ऑलिव ऑयल। एक आउंस यानी 28 ग्राम ऑलिव ऑयल में आपको sodium 0.6 milligram, potassium 0.3 milligram, phosphorus 0 milligram मिलेगा, जो किडनी डिजीज में इस्तेमाल करना हेल्थ के लिए अच्छा रहता है।
ऑलिव ऑयल फैट और फास्फोरस फ्री होता है, साथ ही इसमें मौजूद मोनो अनसैचुरेटेड फैट जिसे ओलिक एसिड कहते हैं, ये इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज का काम करते हुए बॉडी में आई हुई सूजन को कम करने में हेल्प करता है। सेकेंड है रेड ग्रेप्स। हाफ कप यानी 75 ग्राम रेड ग्रेप्स में sodium 1.5 milligram, potassium 144 milligram, phosphorus 15 milligram present होता है। रेड ग्रेप्स में विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जिन्हें फ्लेवोनॉइड्स कहते हैं, जो सूजन को कम करने में हेल्प करते हैं। इसमें प्रेजेंट रेस्वेराट्रॉल जो एक तरह का फ्लेवोनॉइड होता है, जिससे हार्ट प्रॉब्लम और डायबिटीज जैसी बीमारियों के रिस्क को कम किया जा सकता है। थर्ड है पाइनएप्पल। वन कप यानी 165 ग्राम में सोडियम 2 मिलीग्राम, पोटेशियम 180 मिलीग्राम, फास्फोरस 13 मिलीग्राम प्रेजेंट होता है। पाइनएप्पल एक मीठा और लो पोटेशियम वाला फ्रूट है जो किडनी के लिए अच्छा होता है। इसमें फाइबर, विटामिन बी, मैग्नीज और ब्रोमेलिन प्रेजेंट होता है, जो एक तरह का एंजाइम होता है जिससे सूजन कम करने में हेल्प मिलती है। फोर्थ है एप्पल यानी कि सेब। ये किडनी के लिए सबसे अच्छा फ्रूट माना जाता है। इसमें हाई फाइबर और एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज प्रेजेंट होती हैं। 100 ग्राम एप्पल में 1 मिलीग्राम सोडियम, 107 मिलीग्राम पोटेशियम, 10 मिलीग्राम फास्फोरस मौजूद होता है। अगर आप सेब का सेवन रोज करते हैं तो कोलेस्ट्रॉल कम होता है, साथ ही आपकी किडनी की प्रॉब्लम में रिलीफ मिलता है। एप्पल आपकी बॉडी को डिटॉक्स करने में भी हेल्प करता है। फिफ्थ है क्रैनबेरीज। वन कप यानी कि 100 ग्राम फ्रेश क्रैनबेरीज में सोडियम 2 मिलीग्राम, पोटेशियम 85 मिलीग्राम, फास्फोरस 13 मिलीग्राम प्रेजेंट होता है। क्रैनबेरी यूरिनरी ट्रैक्ट और किडनी के लिए काफी बेनिफिशियल है। इसमें फाइटोन्यूट्रिएंट्स जिसे ए टाइप प्रोएंथोसाइनाइडिन्स कहते हैं, ये बैक्टीरिया को यूरिनरी ट्रैक्ट और ब्लैडर में आने से रोकते हैं, जिससे इन्फेक्शन से बचाव रहता है। सिक्स्थ है रेड बेल पेपर यानी कि लाल शिमला मिर्च। इसमें पोटेशियम बहुत कम मात्रा में प्रेजेंट होता है। इसमें vitamin C, vitamin B six, vitamin A, folic acid और फाइबर भी मौजूद होता है। रेड बेल पेपर आपकी हेल्थ के लिए अच्छा होता है क्योंकि इसमें लाइकोपिन प्रेजेंट होता है, जो एक तरह का एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है, जो आपकी हेल्थ के लिए अच्छा होता है। सेवेंथ है पपीता। आप सभी जानते होंगे कि पपीते का सेवन करना हमारी सेहत के लिए अच्छा होता है और इसके सेवन से पेट से जुड़ी हर प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। पपीते के सेवन से हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में हेल्प मिलती है, जिससे kidney failure का रिस्क भी कम हो जाता है। पपीते में विटामिन के साथ अमीनो एसिड अच्छी क्वांटिटी में प्रेजेंट होता है, जो हेल्थ के लिए अच्छा होता है।
एट्थ है कैबेज यानी कि पत्ता गोभी। किडनी डिजीज में इसका सेवन करना आपके लिए बेनिफिशियल होता है। एक कप यानी कि 70 ग्राम में सोडियम 13 मिलीग्राम, पोटेशियम 119 मिलीग्राम, फास्फोरस 18 मिलीग्राम प्रेजेंट होता है। पत्ता गोभी को एक न्यूट्रिशियस सब्जी माना जाता है। इसमें present vitamin C, vitamin K और विटामिन बी अच्छी मात्रा में होते हैं। साथ ही इसमें मौजूद इनसॉल्युबल फाइबर डाइजेस्टिव सिस्टम को हेल्दी रखने में हेल्प करते हैं। नाइन्थ है रेडिश यानी कि मूली। हाफ कप यानी कि 58 ग्राम्स मूली में सोडियम 23 मिलीग्राम, पोटेशियम 135 मिलीग्राम, फास्फोरस 12 मिलीग्राम प्रेजेंट होता है। kidney patient को अपनी डाइट में मूली को ऐड करना चाहिए। ये किडनी के लिए हेल्दी होती है, साथ ही इसमें बाकी इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स भी प्रेजेंट होते हैं। इसमें विटामिन सी प्रेजेंट होता है जो एंटीऑक्सीडेंट्स का काम करता है, जिससे हार्ट प्रॉब्लम और कैटरैक्ट का रिस्क भी कम हो जाता है। टेंथ है ब्लूबेरीज। एक कप यानी कि 148 ग्राम फ्रेश ब्लूबेरी में sodium 1.5 milligram, potassium 114 milligram, phosphorus 18 milligram मौजूद होता है। ब्लूबेरी में प्रेजेंट न्यूट्रिएंट्स एक बेस्ट सोर्स हैं एंटीऑक्सीडेंट्स के लिए। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स को एंथोसाइनिन्स कहते हैं, जिससे हार्ट डिजीज, कैंसर और डायबिटीज जैसी बीमारी से बचा जाता है, जो आगे जाकर किडनी प्रॉब्लम का रीजन बन सकते हैं। इसको किडनी फ्रेंडली फ्रूट भी कहते हैं, क्योंकि इसमें सोडियम, फास्फोरस और पोटेशियम बहुत कम अमाउंट में होता है। लास्ट है अनियन यानी कि प्याज। प्याज में vitamin C, manganese, vitamin B और प्रोबायोटिक फाइबर्स होते हैं, जो आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए अच्छे होते हैं। एक छोटे प्याज यानी कि 70 ग्राम में सोडियम 3 मिलीग्राम, पोटेशियम 102 मिलीग्राम, फास्फोरस 20 मिलीग्राम मौजूद होता है। शायद आपको मालूम ना हो कि प्याज सोडियम फ्री वेजिटेबल है। लोगों के लिए अपनी डाइट में से नमक को कम करना इजी नहीं होता है, लेकिन आप उसका ऑल्टरनेटिव ढूंढ सकते हैं। तो आज हमने आपको बताया कि आपकी किडनी कहाँ लोकेटेड होती है और आप कैसे अपनी किडनी को हेल्दी रख सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी वीडियो से आपके सवालों के जवाब मिल जाते होंगे और आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों, रिश्तेदारों के साथ इसको शेयर कीजिए।